Hello friends and welcome to the Exams Made Simple and we are back again with the Hindu Complete Newspaper Analysis for 18th of August 2021. 18 अगस्त 2021 का the Hindu newspaper analysis देखेंगे। शुरू करने से पहले अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो please do like the video from your end, है ना। तो अगर आपको अच्छा लगता है तो आप प्लीज़ अपनी तरफ से वीडियो लाइक करिएगा। स्टार्ट करते हैं आज के सवालों के साथ जिनके जवाब आपको देने हैं। पहला सवाल है, which of the following affect the building up और depletion of India's forex reserve. इनमें से कौन-कौन सी चीज़ें इंपैक्ट डालती हैं इंडिया के फॉरेक्स रिजर्व में, या तो उसको बढ़ाती हैं या उसको घटाती हैं। पहला है फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, दूसरा है ओवरसीज रेमिटेंस, तीसरा है ट्रेड बैलेंस। तो आपको बताना है इनमें से कौन सी चीज़ें इंडिया के फॉरेक्स रिजर्व को बढ़ाती है घटाती हैं। Options are 2 only, 1 and 2 only, 1 and 3 only या 1 2 एंड 3। दूसरा सवाल है countervailing duty. Countervailing duty जो इंपोज की जाती है वो इंपोज क्यों की जाती है। पहला इसमें स्टेटमेंट दिया है counter the impact of import subsidies on domestic producers. दूसरा है raise the price of goods that were dumped by sellers abroad in the domestic market. आपको बताना है कि काउंटर वेलिंग ड्यूटी इनमें से किसके लिए इंपोर्ट की जाती है। A is 1 only, 2 only, both 1 and 2 या none of the above. Question number 3 is which of the following combination of macroeconomic situation is most suitable for attracting the investment. इनमें से कौन सी सिचुएशन सबसे अधिक अट्रैक्टिव है इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करने के लिए। तो चार ऑप्शन आपके सामने दिखे हैं, लो एंड स्टेबल इन्फ्लेशन का और हाई जीडीपी का, low and stable inflation low GDP, high and volatile inflation low GDP या high and volatile inflation high GDP. तो आपको बताने में से कौन सी कंडीशन मोस्ट सूटेड है। Now let me tell you the answers for the question asked. जो क्वेश्चन मैंने पूछे उनके आंसर्स मैं आपको बता देता हूँ। पहला सवाल मैंने पूछा था कि इनमें से कौन से, अ, चीज़ें फॉरेक्स रिजर्व को बढ़ाएँगी या घटाएँगी। अब सिंस होता ही है देखो कि फॉरेन, अ, जो फॉरेक्स रिजर्व है बीओपी बैलेंस ऑफ पेमेंट पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है और ये तीनों ही चीज़ें जो है वो इम्पैक्ट करती है बैलेंस ऑफ पेमेंट को, तो ये तीनों ही आंसर हो जाएगा 1 2 and 3। D will be the answer for this. दूसरा सवाल मैंने पूछा था कि काउंटर वेलिंग ड्यूटी इंपोज क्यों की जाती है। तो पहला तो बिल्कुल सही है, काउंटर वेलिंग ड्यूटी एक्चुअली क्या होता है कि दूसरी कंट्री में अगर किसी प्रोडक्ट के ऊपर सब्सिडी बहुत ज़्यादा मिल रही है, सपोज वीट की बहुत ज़्यादा सब्सिडी मिल रही है अगर अमेरिका में, तो क्या होगा कि अमेरिका के जो किसान वीट जब सेल करेंगे तो उनको बहुत कम लागत लगती है, तो बहुत कम प्राइजेस पे वो सेल करेंगे, बहुत कम दामों पर बेचेंगे। बट चूंकि इंडिया में इतनी सब्सिडी या दूसरी कंट्री में इतनी सब्सिडी नहीं मिलती है तो वहाँ के किसान इतने कम प्राइस में नहीं बेच पाएँगे, है ना। तो इसका इफेक्ट समझिएगा क्या होता है कि जब वो प्रोडक्ट दूसरी कंट्री जाता है, मतलब कि सपोज वो वीट अगर इंडिया आएगा तो वो बहुत ही सस्ते दामों में आएगा, तो ऑब्वियस सी बात है इंडिया में जो भी खरीदना चाहेगा फिर वो वहीं के वीट खरीदना चाहेगा क्योंकि वो सस्ते दामों में मिल रहा है। तो काउंटर वेलिंग ड्यूटी इस तरीके से दूसरी कंट्री को इम्पैक्ट डालती है। अब ऐसे में क्या किया जाता है कि अपन जब काउंटर वेलिंग ड्यूटी लगा देते हैं तो वो जो प्रोडक्ट है वो इतना सस्ता नहीं रह जाता, वो महँगा हो जाता है, ठीक है ना।
That is the thing. लेकिन इसका दूसरा स्टेटमेंट गलत है। दूसरा स्टेटमेंट तो बिल्कुल लिखा है वही है कि प्राइस बढ़ाने का। अब आप सोचेंगे यार प्राइस ही तो बढ़ाना लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे देखो एक टर्म यूज किया है डम्प्ड, डंपिंग दूसरा है। काउंटरवेलिंग का यूज जो होता है वो सब्सिडी वाले प्रोडक्ट्स के लिए किया जाता है, मतलब जहां पे सब्सिडी ज्यादा मिली है दूसरे प्रोडक्ट्स में। लेकिन जो ये डंपिंग शब्द लिखा है इसके लिए एंटी डंपिंग ड्यूटी आती है। There is a separate duty, जैसे ये काउंटरवेलिंग ड्यूटी है ना, वैसे वो एंटी डंपिंग ड्यूटी अलग से होती है, इसलिए दूसरा स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। A one will be the answer for this. तीसरा सवाल था कौन सी सिचुएशन मोस्ट अट्रैक्टिव है फॉर इन्वेस्टमेंट, तो यहाँ पे A will be the answer, low and stable inflation and high GDP growth. पहला तो जो इन्वेस्टर्स है वो बिल्कुल लो और स्टेबल इन्फ्लेशन चाहते हैं। दूसरा आपकी जीडीपी ग्रोथ भी हायर होनी चाहिए। ऐसा नहीं सीरिया और अफगानिस्तान में जाकर के कोई इन्वेस्टर, अ, वहां पे इन्वेस्ट करने की कोशिश नहीं करेगा, वहां नहीं करना चाहेगा, ठीक है ना। एंड इसके अलावा low current account deficit and low fiscal deficit ये भी चाहते हैं इन्वेस्टर्स, ठीक है ना। आगे मूव करते हैं mains question of the day पर आते हैं। तो आज का mains question of the day है there has been a rising criminalisation of politics in India. आजकल जो पॉलिटिक्स है यानी राजनीति जो है उसका क्रिमिनलाइजेशन बहुत ज्यादा बढ़ गया। क्रिमिनलाइजेशन का मतलब क्या होता है कि उसका जो, अ, मतलब कि criminal activities, money power, muscle power, ये बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गई है पॉलिटिक्स में, राजनीति में खास तौर पे, ठीक है ना। तो ये जो क्रिमिनलाइजेशन है, जो ये, ये क्रिमिनल एक्टिविटीज़ और इन सब का जो नंबर ऑफ एमपीज बढ़ते जा रहे हैं, क्रिमिनल जिनके केसेस हैं, तो ये किस तरीके से पॉलिटिक्स के लिए ख़राब है या देश के लिए किस तरीके से ख़राब है और किस तरीके से क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स को कम किया जा सकता है, ये आपको बताना है। ये किस तरीके से क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स को आप कम कर सकते हैं। This is the big question to you, ठीक है ना। और आप लोग जो आंसर लिख रहे हैं, the number of people who are writing the answer has continuously increased, बहुत अच्छा है लग रहा है मुझे। और जैसे अभी शुक्ला का नाम मैं लेना चाहूँगा, अभी शुक्ला, शरणदीप हो गए, ये he has started writing answer recently only. Kartika has been writing the answers and Kirti Sujay Ranjan has written the answer, Mohit Pal, Jitendra Raghuvanshi again has continuously written the answer, Tripti Jain has written the answer and, uh, Sheetal Mishra, कल का जो आंसर था, I think Sheetal Mishra's answer was a very good answer, सबसे अच्छा आंसर वही था। K Kumar from the Hindi medium, he has been writing the answer and Pooja Waghmare. So these are some of the people who have written good answers yesterday. अगर आप चाहें तो आप जाकर के देख सकते हैं। स्टार्ट करते हैं आज की न्यूज एनालिसिस पार्ट में आते हैं। पहली न्यूज है defence testing infrastructure scheme. Defence testing infrastructure scheme, अब ये क्या है? In order to boost the domestic defence and aerospace manufacturing, defence and domestic aerospace manufacturing का प्रोडक्शन इंक्रीज करने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने लॉन्च किया है डिफेंस टेस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर स्कीम, जिसको DTIS बोलते हैं। तो अगर DTIS scheme के बारे में कोई पूछे या DTIS पूछ ले तो याद रखिएगा डिफेंस टेस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर स्कीम है और ये बेसिकली मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने की है। और 2020 में इसको लॉन्च किया गया था। क्यों? To create a state of art testing infrastructure in partnership with the private industry. Private industry के साथ पार्टनरशिप में आकर के एक state of art testing infrastructure बनाना था, और ताकि जो डिफेंस प्रोडक्ट्स बनते हैं, जो भी डिफेंस की चीज़ें बनती हैं, उनको टेस्ट भी किया जा सके। इसके अलावा स्कीम का एक एम ये भी था कि 6 से 8, 6 to 8 green field defence testing infrastructure facilities बनाना है। ग्रीन फील्ड मतलब कि नए तरीके से पूरा, पूरा स्क्रैच से 6 से 8 green field defence testing infrastructure facilities बनाना है, and they will be used up for defence and aerospace related production. तो defence and aerospace related production के लिए इसका यूज किया जाएगा। ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट मैंने आपको बताया कि जिसमें कोई पहले का काम नहीं रहा हो और नए तरीके से पूरा कंस्ट्रक्शन होता है, अनयूज्ड लैंड में कंस्ट्रक्शन होता है, है ना, याद रखिएगा। फंडिंग जो इसकी आएगी डिफेंस टेस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर की, वो आएगी, अ, 75% गवर्नमेंट फंडिंग रहेगी in the name of, uh, grant in aid, and remaining जो 25% रहेगी वो स्पेशल पर्पस व्हीकल के थ्रू होगा, ठीक है ना, याद रखिएगा स्पेशल पर्पस व्हीकल के थ्रू होगा, जिसमें प्राइवेट एंटिटीज का भी पार्टिसिपेशन रहेगा, स्टेट गवर्नमेंट्स का भी पार्टिसिपेशन रहेगा। तो 75% central government, 25% special public, uh, special purpose vehicle या फिर आपका पब-, uh, private and state government. Duration of the scheme जो है वो 5 साल की रहेगी, 5 साल के अंतर्गत इसको, अ, इंप्लीमेंट करना है और डिफेंस टेस्टिंग फैसिलिटीज जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बनाना है। दूसरी जो न्यूज़ है वो है डि-, अ, district forest officer Karur district के जो हैं, उन्होंने रिसेंटली स्लेंडर लॉरिस नाम की एक इंडेंजर्ड, अ, स्पीशीज वैरायटी है जिसके प्रोटेक्शन के लिए बात करी है। स्लेंडर लॉरिस याद रखिएगा, that is the species in news and इसके प्रोटेक्शन के लिए ही बात चल रही है, क-, क-, करूर डिस्ट्रिक्ट की हम बात कर रहे हैं, ठीक है ना। That is the thing in, uh, that is the thing in the news. तो यहाँ पे हम जानेंगे कि क्या है ये स्लेंडर लॉरीज और क्या बेसिकली ये स्पीशीज है। करूर कहाँ पर है? करूर आपको पता है तमिलनाडु में, ठीक है ना, ये भी याद रखें। करूर डिस्ट्रिक्ट अगर आपसे कोई पूछे तो करूर डिस्ट्रिक्ट जो है वो तमिलनाडु में है, ठीक है, that is the district in Tamil Nadu. अब स्लेंडर लॉरीज की अगर हम बात करते हैं तो स्लेंडर लॉरीज को लॉरिस टार्डिग्रेडस भी कहा जाता है। इसका जो साइंटिफिक नेम है वो है लॉरिस टार्डिग्रेडस। अब एक ये सिक्रेटिव और नॉक्टर्नल हैबिटा-, हैबिटेट है इसका, याद रखिएगा। सिक्रेटिव होते हैं ये और नॉक्टर्नल यानी ना-, रात में एक्टिव रहते हैं, नॉक्टर्नल होते हैं। And it usually travels from canopy of one tree to another. एक ट्री की कैनोपी, कैनोपी यानी सबसे ऊँचा जो पार्ट रहता है ना पेड़ का, तो एक पेड़ के सबसे ऊँचे वाले पार्ट से ये दूसरे पेड़ के सबसे ऊँचे वाले पार्ट में ट्रेवल करते रहते हैं। कैनोपी टू कैनोपी इनका ट्रेवलिंग मूवमेंट रहता है, दैट इज अगेन इंपॉर्टेंट, ठीक है, इसको याद रखिएगा। And it has been listed as endangered by the IUCN.
आईयूसीएन का अगर हम स्टेटस देखें स्लेंडर लॉरीज का तो वो इंडेंजर्ड है, याद रखिएगा, that is the thing. And ये जो है ये शेड्यूल 1 में आते हैं वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के। तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल 1 में आता है ये, ये, अ, slender loris, that is again important. Wild life protection act के ये शेड्यूल 1 में आते हैं। अ, 1972 का है wild life protection act. And they are usually solitary, ज़्यादातर ये अकेले रहते हैं, लेकिन कुछ कई बार ये पेयर्स में भी मिल जाते हैं, ठीक है ना। एंड इनको क्या होता है एक्चुअली, इनके अंदर मेडिसिनल प्रॉपर्टीज हैं, इसीलिए कई बार इनको कैप्चर या इनको सेल भी किया जाता है, और that is a threat to them as well. ये उनके लिए थ्रेट की बात भी है, क्योंकि इनको कई बार क्या होता है कैप्चर भी किया जाता है एंड सेल भी किया जाता है। एंड इसके अलावा जो इनका मेन कॉज ऑफ, मतलब कि क्यों ये ख़त्म होते जा रहे हैं, कम होते जा रहे हैं, तो हैबिटेट लॉस जो हो रहा है, इसके अलावा electrocution of live wires, live wires में कई बार इनका इलेक्ट्रोक्यूशन भी हो जाता है, that is again a major reason for this, ठीक है। और that has caused the population to dwindle, population की इसीलिए कम हो गई है काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। तीसरी जो न्यूज़ है वो है union agriculture minister has inaugurated the world second largest refurbished gene bank. अब यहाँ पर बेसिकली क्या है, ये सबसे, अ, second largest refurbished gene bank जो है, अ, at the national bureau of, uh, plant genetic resources, national bureau of plant genetic resources वो बनाया गया। ये पूसा इंस्टीट्यूट दिल्ली में है, वहाँ पे ये बनाया गया है। अब नेशनल जीन बैंक क्या होता है, इसका काम क्या होता है एक्चुअली में, तो नेशनल जीन बैंक जो स्टैब्लिश किया गया था वो 1996 में स्टैब्लिश किया गया था, याद रखिएगा। नेशनल जीन बैंक जो स्टैब्लिश किया गया था वो 1996 में स्टैब्लिश किया गया था। क्यों स्टैब्लिश किया गया था? To preserve the seeds of the plant genetic resources for future generation. तो प्लांट जेनेटिक रिसोर्सेज के जो जीन्स होते हैं, है ना, genes of the plant genetic resources, ताकि उनको फ्यूचर जनरेशंस के लिए सेव किया जा सकता है, ठीक है ना। तो 1996 में इसको बनाया गया था, that is again a thing which is important. इसके अलावा लगभग 4.52 लाख एक्सेशन स्पीशीज ऐसी हैं, जर्म प्लाज्म ऐसे हैं, 2.7 लाख जर्म प्लाज्म ऐसे हैं जिनको कि यहाँ पे, अ, प्रोटेक्ट किया जा रहा है, इंपोर्ट किया गया है दूसरी कंट्रीज से, ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, है ना। और यहाँ पे बेसिकली बहुत कम टेम्परेचर, जैसे सीड जीन बैंक यहाँ पे अवेलेबल है जो कि माइनस अठारह डिग्री में काम करता है। क्रायो जीन बैंक है जो कि माइनस एक सौ सत्तर से एक सौ छियानवे डिग्री में काम करता है। इन विट्रो जीन बैंक है जो कि 25 डिग्री में काम करता है। एंड फील्ड जीन बैंक, ये चारों फैसिलिटीज जो है वो प्रोवाइड की गई हैं। So that is the thing which is important, इसलिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब ये सेकेंड जीन बैंक जो है रिफर्बिश्ड इसको बनाया गया है, ये आप याद रखिएगा, and that is the thing. अगली जो न्यूज़ है वो इंपॉर्टेंट है अगेन। अगली जो न्यूज़ है वो है इंडिपेंडेंस डे में रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर ने क्या बोला है कि वो एक स्कीम बनाएँगे जिसके अंतर्गत वो, अ, फोर्टिफाइड राइस को मतलब कि प्रोविजन करेंगे, फोर्टिफाइड राइस का प्रोविजन करेंगे। अब क्या होता है फोर्टिफाइड राइस, थोड़ा मैं आपको बता दूं क्या होता है। देखो, देखो नॉर्मल जो कई एरियाज ऐसे हैं जहाँ पे राइस ग्रो तो करता है, लेकिन वहाँ के राइस में सारे इंपॉर्टेंट एसेंशियल एलिमेंट्स नहीं आपको मिलेंगे। मतलब कि आपको उसमें कई बार जिंक की कमी देखने को मिलेगी, कई बार आपको उसमें आ, कोई भी एसेंशियल न्यूट्रिएंट है उसकी कमी देखने को मिल सकती है। तो बेसिकली कई बार ऐसा देखने को मिला है कि राइस के अंदर के जैसे है पूरी इंपॉर्टेंट जितने भी होने चाहिए तत्व वो नहीं मिलते हैं। ऐसे में राइस का फोर्टिफिकेशन किया जाता है, यानी कि उसमें जो इंपॉर्टेंट एसेंशियल मिनरल्स मिसिंग है वो मिनरल्स आप ऐड कर दो। अब वो ऐड कैसे करोगे, उसका फोर्टिफिकेशन करोगे। तो ये फसाई F S S A I होता है ना, Food Standards Authority of India जो है, Food Standards Authority of India के अंतर्गत वो काम किया जाता है, ठीक है ना। राइस फोर्टिफिकेशन में जैसे उसके अंतर्गत आप आयरन हो गया, फॉलिक एसिड हो गया, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स हो गया, विटामिन ए हो गया, जिंक हो गया, ये सब राइस कर्नल्स में आप ऐड करते हो। These are the things which are added, ये इन इनको यूज किया जाता है। और फोर्टिफाइड राइस जो होता है ना, उसको फिर मेन राइस में आप मिक्स कर देते हो। कैसे मिक्स करते हो, अगर सौ कर्नल आपने नॉर्मल राइस के लिए हैं तो उसमें एक कर्नल आपको फोर्टिफाइड राइस का ऐड करना रहेगा। This is actually the ratio की किस रेशियो में ये काम होता है। तो वन इज टू हंड्रेड के रेशियो में काम होता है। अगर सौ कर्नल आप नॉर्मल राइस के ले रहे हो तो उसमें एक कर्नल आप किसका ऐड करोगे, फोर्टिफाइड राइस का ऐड कर दोगे, ठीक है ना। That is the thing which is important. I hope you got clarity regarding that as well. तो ये तो न्यूज आइटम्स थे जो कि मैंने अलग अलग न्यूज़पेपर से पीआईबी से यहाँ से लिए हैं। आगे मूव करते हैं। Taliban vow to honour the women's rights but within the Islamic law. अब तालिबान ने कहा है कि भैया हम वुमेन राइट को महत्व तो देंगे, लेकिन ये जो राइट्स मिलेंगे ये इस्लामिक लॉ के अंतर्गत ही दिया जाएगा। मतलब जितना इस्लाम में अलाउड है उतना ही हम राइट्स दे सकते हैं। We can not go for total freedom of the female and all. अब जो स्पोक्स पर्सन है Zabihullah Mujahid, Zabihullah Mujahid is the spokesperson है ना, and he has promised that Taliban would honour the women right with within the norms of the Islamic law. And उन्होंने कुछ डिटेल दी है, जैसे कि उसने कहा कि uh, वो भी चाहते हैं कि मीडिया जो इंडिपेंडेंट रहे, लेकिन journalist should not work against the national values. फिर इसके अलावा उन्होंने कहा कि इंसर्जेंट्स मतलब अफगानिस्तान को सिक्योर करेंगे, लेकिन और इसके अलावा वो कोई रिवेंज नहीं लेंगे जो जिन्होंने उनका अपोज किए हैं। एंड ये भी कहा है कि no we assure that nobody will go to their doors to ask why they help, मतलब कोई भी किसी को परेशान नहीं करेगा। This is what they are promising now. Let's see what the reality is, किस तरीके से आगे मूव होता है। आगे देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम्स है जिनको हमको डिस्कस करना है। You can move with me. Editorial part में आते हैं the script of a new end game in Afghanistan. ये जो आर्टिकल है एम के नारायण द्वारा लिखा गया है। एम के नारायण जो थे वो पहले नेशनल ये नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर रह चुके हैं। अच्छे आर्टिकल लिखते हैं। आज अफगानिस्तान के ऊपर लिखा है। उन्होंने कहा है the fall of Kabul is actually the end of any, मतलब कि तालिबान को जैसे ही रेजिस्टेंस कम मिला उन्होंने छः हफ्तों के अंतर्गत पूरा अफगानिस्तान कैप्चर कर लिया।
यूएस फोर्सेस ने जैसे ही बगराम एयरबेस, बागराम एयरबेस याद रखिएगा, बागराम एयरबेस जो है, अ, वहाँ से जैसे यूएस फोर्सेस निकले, छः हफ्ते लगे पूरे अफगानिस्तान को कैप्चर करने में, ठीक है ना। Afghanistan has fallen apart at this moment. Author का ये कहना है कि अफगानिस्तान जो है पूरी तरीके से अब टूट चुका है। This is what the author views are. Afghanistan today is in the condition that is far worse than what existed when the Russians withdraw in the 1990s. Author का ये कहना है कि 1990 में जब आप, जब रशियंस ने विड्रॉ किया था तो जिस कंडीशन में अफगानिस्तान था उससे ज़्यादा ख़राब कंडीशन में आज है। क्यों? क्योंकि ऑथर का कहना है कि तब एटलीस्ट, अ, उस समय एटलीस्ट टाइटुलर लीडर थे उस समय जो कि अपोज कर सकते थे तालिबान को, ठीक है ना, और एक फाइट दे सकते थे। बट आज तालिबान को फाइट देने वाला वहाँ पे कोई नहीं है, है ना। आज जितना भी जो भी लैंड रिट्रीव किया तालिबान ने वो अनडिस्प्यूटेडली लैंड डिस्प्यूट किया है। जो नाम, नाम से प्रेसिडेंट थे वो सब तो भाग गए, आप सबको पता है कि किस तरीके से वो भाग खड़े हुए हैं, है ना। That has already happened. The time, the this time the Taliban having played fast and loose. यहाँ इन्होंने कहा कि this time the Taliban has played fast and loose, and जिस तरीके से यूएस ने वहाँ पे, अ, वहाँ से भागी है तो एक तरीके से अपना जो सुपर पावर का टैग था वो भी कहीं ना कहीं उन्होंने लूज किया। तो ऑथर ने ये भी कहा है कि यूएसए ने सुपर पावर का टैग भी लूज कर दिया है। 1990s में रशिया का विड्रॉल हुआ था अफगानिस्तान से, है ना, एंड, uh, लेकिन तब थोड़ा सा अपोजिशन था, तब ये ब्लैक होल जैसी सिचुएशन नहीं थी अफगानिस्तान के लिए। बट आज जो सिचुएशन है अफगानिस्तान की वो एक ब्लैक होल टाइप सिचुएशन है। This is what the author is saying in this article, ठीक है ना। इसके अलावा ऑथर ने ये भी कहा है कि, अ, जो कंट्रीज़ हैं अभी, जिन कंट्रीज़ का दार के ऊपर पूरा दारोमदार रहेगा वो है पाकिस्तान, अ, आपकी चाइना एंड रशिया। तालिबान जो है इन कंट्रीज़ पे ज़्यादा डिपेंडेंट है, पाकिस्तान, तालिबान एंड रशिया पे ज़्यादा डिपेंडेंट है। This is what they are saying. And author ने यहाँ पे अफगानिस्तान को सीरिया से कंपेयर किया है। तो ऑथर ने कहा कि देखो सीरिया तो फिर भी बहुत अच्छी कंडीशन में, सीरिया अच्छी कंडीशन में इसलिए है क्योंकि वहाँ पे जो प्रेसिडेंट है बशर अल असद, वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग प्रेसिडेंट है। तो ऑथर ने कहा कि सीरिया में, सीरिया से कंपेयर करने की हम गलती नहीं कर सकते बिकॉज सीरिया में ऑलरेडी बहुत ही स्ट्रांग प्रेसिडेंटशिप है और वो चीज़ अफगानिस्तान में नहीं मिल रही है। In Afghanistan Taliban is intent on keeping the absolute control. Taliban का जो इंटेंट है वो है एब्सोल्यूट कंट्रोल का, एंड रशिया और चाइना और पाकिस्तान के ऊपर वो काउंट कर रही है कि ये कंट्रीज इनको मदद करेंगे, ठीक है ना। दीज आर और यही कंट्रीज मदद कर भी रही हैं for, for that matter fact. यहाँ पे ऑथर ने एक और चीज़ बोली है कि यहाँ पे, अ, जो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ हैं, जैसे अल कायदा की जो एक्टिविटीज़ है वो काफ़ी ज़्यादा रिसर्जेंस हुई हैं, वो एक्टिविटीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़ी हैं in the recent past, and हो सकता है तालिबान के आने के बाद ये और ज़्यादा बढ़ जाए। तो फ्यूचर इसलिए भी अफगानिस्तान का ब्लीक है क्योंकि जो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ हैं अलकायदा ग्रुप्स की इनकी, वो भी काफ़ी ज़्यादा राइज पे रहेंगी। This is what the author is saying.
तालिबान सुप्रीमेसी, जो तालिबान का रिटर्न, इसके अलावा ऑथर ने यह भी कहा कि एक, एक और कंपैरिजन कई बार देखने को मिलता है जिसमें ये बोलते हैं कि जैसे यूएसए ने वियतनाम से बाहर गए थे वैसे ही ये अफगानिस्तान से बाहर गए। तो ऑथर ने कहा कि नहीं, ये भी गलत है। वियतनाम में जो रिट्रीट था यूएसए का वो भी डिफरेंट था। वियतनाम के अंदर भी लीडरशिप बहुत ज़्यादा इंस्पायरिंग लीडरशिप थी और वो काफ़ी ज़्यादा उसमें जो ग्रोथ के लिए जो एपेटाइट था, जो राइट्स के लिए, जो फ्रीडम के लिए एपेटाइट था, वो एपेटाइट अफगानिस्तान में मिसिंग है। अफगानिस्तान में लड़ाई जो है वो कहीं ना कहीं केवल पावर के लिए है। मेजर रीज़न इज़ दैट कि अफगानिस्तान में जो लड़ाई है वो केवल पावर के लिए लड़ाई है, ना कि वो लड़ाई फ्रीडम के लिए है, ना ही वो लड़ाई आपके कहना चाहिए किसी भी राइट्स के लिए है, लोगों के राइट, वुमेन राइट्स के, ऐसी कोई लड़ाई नहीं है। लड़ाई पूरी की पूरी क्या है, पावर की लड़ाई है, पावर, पावर का गेम है ये, ठीक है ना। तो this is the thing which is important and यही चीज़ ऑथर ने यहाँ पे कही है, ठीक है। तो I hope you will remember this thing as well. इसके अलावा ऑथर ने यहाँ पे कहा है कि ईरान और इंडिया दो कंट्रीज ऐसी हैं, दो नेबर्स ऐसे हैं जो कि परेशान रहेंगे because of all these things, ठीक है ना। तो ईरान और इंडिया दो नेबर्स ऐसे हैं आपके जो कि परेशान रहने वाले हैं। और यहाँ पे ईरान भी एक शिया डोमिनेटेड कंट्री, आप सबको पता है कि ईरान जो है वो शिया डोमिनेटेड कंट्री है और शिया सुन्नी का जो एंगल है वो आ जाता है। और इंडिया के केस में ऐसा है कि इंडिया के हामिद करजई से भी अच्छे रिलेशन थे और इंडिया के रिलेशन जो आपके अशरफ घनी थे जो भाग खड़े हुए उनसे भी काफ़ी अच्छे थे। तो तालिबान ये चीज़ ऑलरेडी पसंद नहीं करता है, Taliban doesn't like this thing and इस कारण से हो सकता है कि इंडिया के साथ जो उसके ताल्लुक होने चाहिए वो ना रहें। और that is the reason why कि क्यों इंडिया बहुत ज़्यादा खुश नहीं है because of the home coming of the Talibanis, ठीक है ना। This is the thing. आगे मूव करते हैं, यहाँ पे देखते हैं और दूसरा आर्टिकल क्या है। तो दूसरा आर्टिकल जो आज हम डिस्कस करेंगे वो है a report that is at odds with access to knowledge. अब एक रिपोर्ट आई है पार्लियामेंट्री कमेटी के, एक्चुअली में स्टैंडिंग कमेटी थी, parliamentary standing committee on commerce. तो parliamentary standing committee on commerce ने बेसिकली कहा है, एक रिपोर्ट निकाली जिसमें उन्होंने कहा है कि कॉपीराइट लॉ में जो सेक्शन 52 है कई जगह उसका वायलेशन हो रहा है। उनका ये कहना है कि जो फोटो कॉपी, अब मैटर एक्चुअली फोटो कॉपी का है, क्या होता है कई बार एक्नॉलेज जो राइटर्स रहते हैं कॉलेजेस में आपने देखा होगा उनकी फोटो कॉपीज सेल की जाती हैं, उनकी फोटो कॉपीज से पढ़ाया जाता है या उनकी फोटो कॉपीज मतलब कि स्टूडेंट्स के पास दे दी जाती हैं। तो कुल मिला करके यहाँ पर ऑथर का इशू ये है, एज पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी का इशू ये है कि ये जो है ये फेयर फेयर डीलिंग नहीं है और ये जो राइट ऑफ पब्लिशर है उसको वायलेट करता है, पब्लिशर के राइट्स को वायलेट करता है, एंड पब्लिशर जो उसको मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाता है, and publisher is losing money and all. ये सारी चीज़ें स्टैंडिंग कमेटी ने कहा है कॉमर्स के अगेंस्ट है, ठीक है ना। उनको जो रॉयल्टी मिलनी चाहिए, मेजरली डिपेंडेंट ऑन रॉयल्टीज रहते हैं ये ऑथर, तो ये चीज़ उनको नहीं मिल पाती है। अब एक्चुअली में ऑथर ने कहा कि 2002 में हमने राइट टू एजुकेशन को शिक्षा का अधिकार सबके सामने लाया और उसमें उस समय Miss Mohini Jain versus state of Karnataka and others का केस है, state of Himachal Pradesh versus HP state recognised and aided school managing committees का एक्ट है, जिसके बाद राइट टू एजुकेशन जो था वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट बना। ऑथर ने कहा 6 से 14 साल के लिए गारंटीड एजुकेशन दिया, ठीक है ना। इसके अलावा आर्टिकल 21 ए ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जो है, फिर इसके अलावा बहुत सारी और रूलिंग्स जैसे Anuradha Bhasin versus union of India case था, Avinash Mehrotra versus union of India case था। इसमें, आ, आ, टॉप कोर्ट ने ये कहा कि बिल्कुल एक, एक बात ये है कि, आ, जो स्टेट गवर्नमेंट है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, उसको एफर्मेटिव एक्शन लेना पड़ेगा ताकि जो, अ, फंडामेंटल राइट्स हैं वो फुल्ली इंजॉय कर सकें जो लोग हैं, जो स्कूल्स हैं, वहाँ पे जो बच्चे हैं, उन सबको वो राइट्स पूरी तरीके से मिल पाए। अब यहाँ पे ऑथर ने एक और चीज़ बोली है कि एक और चीज़ कई बार सुप्रीम कोर्ट ज़रूर बोलता है कि राइट टू, uh, प्रोफेशनल एजुकेशन जो है that is not a fundamental right. Professional education ज़रूर एक फंडामेंटल राइट नहीं है, लेकिन स्टेट को फिर भी एफर्मेटिव एक्शन लेना है ताकि, अ, हर लेवल पे एजुकेशन का अधिकार मिल पाए। देखो ये चीज़ सुप्रीम कोर्ट भी एक्सेप्ट करती है कि जो फंडामेंटल एजुकेशन है यानी कि जो, अ, प्रोफेशनल एजुकेशन है उसका अधिकार नहीं है, प्रोफेशनल एजुकेशन का अधिकार ज़रूर आपको नहीं रहेगा, लेकिन जो आपका, अ, ये, अ, स्टेट गवर्नमेंट्स हैं और जो आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट है उनको ये जरूर मेक श्योर करना है कि हर लेवल पे एजुकेशन रहे, बना रहे। तो ये आप भी याद रखिएगा, शिक्षा का अधिकार जरूर है, लेकिन राइट टू प्रोफेशनल एजुकेशन क्या आप बोले कि नहीं भैया हमारा तो कॉलेज भी करवाओ फ्री में, हमें तो ज़बरदस्ती आई आई टी में एडमिशन दिलाओ, यहाँ पे ये चीज़ नहीं लागू होगी, यहाँ पे ज़रूर आपको ये चीज़ लागू नहीं पड़ेगी, ठीक है ना। That is the thing which is important. इसके अलावा ऑथर ने यहाँ पे ये बोला है, देखो अब यहाँ पे ऑथर ने क्या चीज़ें बोली है कि जो ये, अ, इशू ऑफ पर्पस, ऑथर ने कहा है कि देखो लैंडमार्क एक जजमेंट हुआ था दिल्ली हाई कोर्ट, अ, का ज-, था, डीयू फोटोकॉपी केस था, अगर आपको मैटर याद हो, मैंने ये चीज़ न्यूज़ में भी बताई थी, डीयू फोटोकॉपी केस था, अ, जस्टिस एंड गेम एंड लॉ का बहुत फेमस केस है ये, अ, दिल्ली हाई कोर्ट का लैंडमार्क जजमेंट है, जिसमें डीयू फोटोकॉपी केस में ये हुआ था कि chancellor, master and scholars of the university of Oxford and others versus Rameshwari photocopy services and ANR, ये केस था जिसमें कोर्ट ने कहा, पहले सिंगल जज बेंच आया, फिर उसके बाद डिवीजन बेंच ने भी कहा, उन्होंने ये कहा कि एजुकेशन के प्रोविजन के लिए, एजुकेशन के प्रोविजन के लिए ये जो सेक्शन 52(1 है, सेक्शन 52 क्लॉज 1 जो है कॉपीराइट एक्ट का, वो अलाउ करता है reproduction of any work by a teacher और a pupil in course of instruction. और कोर्स ऑफ इंस्ट्रक्शन का मतलब है कि anything, anything that is used for teaching, that is used for the purpose of giving instruction, तो इसमें कोई भी चीज़ अगर पर्पस ऑफ इंस्ट्रक्शन के लिए की जा रही है तो वो जस्टिफाइड है। सेक्शन 52(1 ए का जो इंटरप्रिटेशन है वो कुछ इस तरीके से किया गया था, सेक्शन 52(1 का जो इंटरप्रिटेशन है वो कुछ इस तरीके से किया गया था जो मैंने आपको बताया, ठीक है ना।
That is the thing. तो ये आपको याद रखना है। सेक्शन ये लिखा है ना सेक्शन 52, अ, 1, अ, ये, आ, देखो ये लिखा है सेक्शन 52 1 1, तो ये अलाउ करता है एक्चुअली में आपका रिप्रोडक्शन ऑफ वर्क, जो भी काम है किसी भी ऑथर का काम है उसका रिप्रोडक्शन अगर आपको करना है, फोटोकॉपी करनी है या उसको सेल, आपको उसको नॉट सेलिंग एक्चुअली डिस्ट्रीब्यूट करना है अगर स्टूडेंट्स के बीच में आपको, तो you can do that and वो फेयर माना जाएगा, फेयर उसका यूज़ माना जाएगा अगर आप उसको, अ, शिक्षा के पर्पज से या इंस्ट्रक्शन के पर्पज से दे रहे हो तो, ठीक है ना। कोर्ट ऑल्सो नोटेड, कोर्ट ने एक और चीज़ कही कि इसके ऊपर कोई आप क्वांटिटेटिव रिस्ट्रिक्शन नहीं लगा सकते कि नहीं इसकी 10 फोटोकॉपी करा सकते हैं या इसकी 5 फोटोकॉपी करा सकते हैं या इसकी 6 फोटोकॉपी करा सकते हैं, ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन आप इस पर नहीं लगा सकते। This is again a thing which was important जो कि आपको जाननी ज़रूरी है। इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अभी जो स्टैंडिंग कमेटी बनी है उसने ज़रूर इसको दूसरे तरीके से इंटरप्रेट किया है। उन्होंने ये कहा कि नहीं भैया ये फेयर नहीं है, ऑथर के लिए फेयर नहीं है, ये सारी चीज़ों ने बोली। अब ऑथर ने यहाँ पे ये कहा है कि देखो क्यों ये चीज़ गलत है, क्योंकि पहली चीज़ तो ये कि शिक्षा कोविड के टाइम पे और ज़्यादा दूर होती गई है, लोग और ज़्यादा अफोर्ड नहीं कर सकते। ऐसे में बहुत बड़ी-बड़ी जो किताब है, कई बार किताबें 10,000 की आती हैं, 8,000 की आती हैं, 7,000 की आती हैं, तो वो व्यक्ति उसको अफोर्ड नहीं कर सकते। तो शिक्षा फिर ऐसे में तो राइट टू एजुकेशन जो है वो दूर हो जाएगा, प्लस मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन के लिए भी वो चीज़ दूर हो जाएगी। तो ऐसे में ये बहुत ज़रूरी होता है कि लोगों के पास ये ऑप्शन अवेलेबल रहे। दूसरी चीज़ जो ऑथर ने कही वो ये कही है कि जो स्टूडेंट्स हैं they are actually not the consumers, वो कस्टमर्स नहीं है। स्टूडेंट्स जो हैं वो कस्टमर्स आप उनको मत करो, मार्केट में कस्टमर्स रहते हैं, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जो फोटोकॉपी मशीन है वहाँ कस्टमर नहीं जाता है किताब लेने। तो that is again I think कि वो नॉर्मल कस्टमरशिप को आपको इम्पैक्ट नहीं डाल रहा है वो चीज़, ठीक है ना, कस्टमर्स में इम्पैक्ट नहीं डाल रही वो चीज़। तीसरी चीज़ उन्होंने कही है कि quantitative restrictions on the extent of permissible copy, copying would be inappropriate. उन्होंने एक और चीज़ कही कि जो क्वांटिटेटिव रिस्ट्रिक्शंस की बात कही कमेटी ने कही है, मतलब कि जो उन्होंने ये कहा है कि नहीं भैया कुछ एक क्वांटिटी में आपको रिस्ट्रिक्शंस लगाने चाहिए कि कितने फोटोकॉपी या कितना क्या, तो वो भी एक गलत हो जाएगा। ये क्वांटिटेटिव रिस्ट्रिक्शंस एप्ट नहीं रहेगी। शिक्षा के ऊपर आप उसमें क्वांटिटेटिव रिस्ट्रिक्शन नहीं लगा सकते हो कि कितने लोगों को वो चीज़ मिले, कितने लोगों को वो चीज़ ना मिले। So that is again a thing which is important जो कि यहाँ पे ऑथर ने करी है, ठीक है ना। आगे मूव करते हैं, देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम है। यहाँ पे मोर फीड बेटर प्रोडक्टिविटी, अब ये जो आर्टिकल है ये आर्टिकल लिखा गया एक्चुअली में, अभी रिसेंटली क्या है कि फार्मर्स की दो प्रॉब्लम्स मेजर हैं। पहली प्रॉब्लम है इंडियन फार्मर्स की lack of affordable good quality feed and fodder. Lack of good quality feed and fodder, ये क्या है एक्चुअली मुझे उनके, उनके जो गाय हैं, उनके जो ये सब हैं, फीड लाइव स्टॉक हैं, उनको अच्छी क्वालिटी की फीड और फॉडर नहीं मिलती है। तो अभी रिसेंटली स्टडी की गई थी Indian grassland and fodder research institute द्वारा, जिसने ये कहा कि अगर एक किसान को 100 किलोग्राम फीड की ज़रूरत है तो लगभग 23 किलो ड्राई फॉडर, 11 किलो ग्रीन फॉडर और 28 किलोग्राम कंसंट्रेट फीड की कमी जो है वो देखने को मिलती है। मतलब कि अगर 100 किलो की जरूरत है तो लोग 75-78 में ही काम कर रहे हैं, ठीक है ना। That is the thing which is important. फिर इसके अलावा इन्होंने ये कहा कि अब जो मिल्क प्रोडक्शन है इसका फीड के, फीड का बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है प्रोडक्टिविटी में। जो फीड लाइव स्टॉक की प्रोडक्टिविटी है, ये लाइव स्टॉक का जो कहना चाहिए उसका, अ, मिल्क प्रोडक्शन है, ये सारी चीज़ें डिपेंड किस पे करता है कि उसको खुराक कैसी मिल रही है, उसकी फीड कैसी है। तो दैट इज़ द थिंग। और ऐसे में ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इंडिया ने जो ये स्कीम, अ, लेकर आई है, गवर्नमेंट जो स्कीम लेकर आई है नेशनल लाइव स्टॉक मिशन की, एक्चुअली में नेशनल लाइव स्टॉक मिशन जो है 2014 में आया था। तब ये फोकस कर रहा था on supporting the farmers in producing, uh, fodder from non forest, uh, waste land, grass land and cultivation of coarse grains. तो ये नेशनल लाइव स्टॉक मिशन 2014 का मिशन है, तब ये इस पर फोकस कर रहा था। अब इसको रीमॉडल किया गया है, ठीक है ना। द, अब इसको रीमॉडल किया गया है, मिशन को रिवाइज किया गया है to make the programme focus primarily on assistance towards the seed production and development of feed and fodder. तो अब जो है नेशनल लाइव स्टॉक मिशन का बेसिकली जो एम है वो एम है कि सीड प्रोडक्शन हो और फीड एंड फॉडर जो better quality, good quality feed और फॉडर जो है एनिमल्स के लिए वो बन जाए, ठीक है ना। और इसमें 50% डायरेक्ट कैपिटल सब्सिडी दी जाएगी, अ, for the to the beneficiaries under the feed and fodder entrepreneurship programme. तो feed and fodder entrepreneurship programme के अंतर्गत 50% डायरेक्ट सब्सिडी है एंड 100% सब्सिडी है on fodder seed production to identified beneficiaries. तो आइडेंटिफाइड बेनिफिशियरीज को 100% सब्सिडी दी जाएगी ऑन फॉडर सीड प्रोडक्शन, ठीक है ना, फॉडर सीड प्रोडक्शन के लिए। So these are the things which are very very important. I hope you got clarity. इसको आप याद रखिएगा, this, this is the thing which is very very important. अब एक्चुअली में इसका नेशनल लाइव स्टॉक मिशन के अंतर्गत ये सब मिशन के रूप में आया है, sub mission on fodder and feed बोलते हैं इसको। तो sub mission on fodder and feed intends to create a network of entrepreneurs who will make silage, यानी कि हब बनाएँगे, and sell them directly to the farmers bespoke. तो इसमें सिलेज बनाया जाएगा, अ, एंटरप्रेन्योर्स का जो कि, अ, फ-, फीड एंड फॉडर करेंगे, and they will directly sell this feed and fodder to the, uh, farmers, ठीक है ना। तो that is the thing which is important under this mission. I hope you will remember it. HAL signs a deal with GE Aviation for LCA Tejas. अब हॉल यानी कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने एक डील साइन की है सा-, 716 मिलियन डॉलर की with the US GE Aviation. GE Aviation US का है, याद रखिएगा, uh, फॉर 99 F four zero four aircraft engines. तो, uh, 99, निन्यानवे F four zero four aircraft engines जो हैं वो लाए जाएँगे and they will be brought, uh, with, with from GE Aviation of US. GE Aviation US का है, वहाँ से लेकर के आएँगे, ठीक है ना।
डिफेंस मिनिस्ट्री ने साइन किया है 48,000 करोड़ की डील है हॉल के साथ, बेसिकली अभी रिसेंटली की थी डिफेंस मिनिस्ट्री ने, क्योंकि उनको तिरासी light combat aircraft M K one A Tejas चाहिए था। अब ये तेजस को ही, अ, उसकी कैपेबिलिटीज़ को इम्प्रूव करने के लिए F four zero four aircraft engines चाहते हैं, अ, हॉल वाले, तो इसके लिए उन्होंने डील किससे की है, जी ई एविएशन जो कि यू एस ए का है, तो इसको याद रखेगा। आगे मूव करते हैं, देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम है। Gorkhas not to be tagged as foreigners. अब यहाँ पे असम गवर्नमेंट ने बेसिकली एक नोटिफिकेशन इशू किया जिसमें उन्होंने कहा है कि बॉर्डर जो पुलिसिंग है, जो बॉर्डर पुलिस फोर्सेस हैं, वो जो है वो गुरखास को फॉरेनर ट्रिब्यूनल के अंतर्गत नहीं ले जाएँगे। मतलब फॉरेन ट्रिब्यूनल्स एक्ट है 1946 का, आपको पता होना चाहिए, जिसमें जो इलीगल माइग्रेंट्स हैं या फॉरेनर्स उनको ट्रीट किया जाता है। तो यहाँ पे कई बार देखा जा रहा था कि गुरखास को भी उसके अंतर्गत कई गुरखास ऐसे थे जिनको असम में एनआरसी जब हुई थी 22,000 गुरखास थे जिनको एनआरसी से, अ, लीव आउट कर दिया गया था। तो अब यहाँ पे असम गवर्नमेंट ने ये नोटिफिकेशन इशू किया है कि गुरखास को आप फॉरेनर ट्रिब्यूनल के पास नहीं ले जाओगे, उनको आप फॉरेनर्स की तरह ट्रीट नहीं करोगे, ठीक है ना। This is a good thing that has happened, है ना। वन हॉर्न राइनोसरस यहाँ पे आपको पता है ये पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की है। पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर है ये? ये आपका असम में है, तो ये भी आप याद रखिएगा, पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो असम में है। Sikh emperor's statue vandalised in Pakistan. अब यहाँ पे पाकिस्तान में जो सिख एम्परर थे महाराजा रंजीत सिंह, आपको पता होगा first ruler of the Sikh empire थे महाराजा रंजीत सिंह, उनका जो स्टैचू है that was vandalised by, uh, Tehreek, uh, Tehreek Labbaik Pakistan, Tehreek Labbaik Pakistan, अ, ये वहाँ पे उन्होंने डिस्ट्रॉय किया। स्टैचू था, अ, रंजीत सिंह का स्टैचू था जिसको कि वहाँ पे डिस्ट्रॉय किया। That is the thing which is there and ये वीडियो भी वायरल हुआ है। So that is the thing that is happening in Pakistan, जो कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा ढोल पीटते हैं कि हमारे यहाँ बहुत अधिकार है, हमारे यहाँ फ्रीडम है, उसका असलियत ये है, ठीक है ना। Odisha plans Odissi to wild cattle island. अब एक्चुअली उड़ीसा में, अ, जब आपका ये हीराकुंड डैम बन रहा था, हीराकुंड डैम, डैम बन रहा था, तो वहाँ पे एक आइलैंड बन गया था कैटल का। क्यों? क्योंकि जो लोग जा रहे थे तो वो अपने कैटल्स को साथ नहीं ले जा पाए थे, तो वो सारे कैटल्स जो थे वो एक जगह इकट्ठे हो गए और फिर वो एक, अ, हायर एलिवेशन वाले एरिया में चले गए, जिसको हम बोलते हैं भुज पहाड़, भुजा, भुजा पहाड़। तो भुजा पहाड़ वाला एरिया जो है एलिवेटेड प्लेस है, जो which comes under the Telia panchayat in the Lakhanpur block of Jharsuguda district. तो झारसुगुड़ा डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत आता है, इसको कैटल आइलैंड बोलते हैं, ठीक है ना। बहुत सारे कैटल हैं यहाँ पे, कैटल आइलैंड है, इसको कैटल आइलैंड बोलते हैं, याद रखिएगा। अ, झारसुगुड़ा डिस्ट्रिक्ट एंड तेलिया पंचायत, लखनपुर ब्लॉक, भुजा पहाड़, दैट इज द रीजन इसको कैटल, अ, कैटल आइलैंड बोलते हैं। तो दैट इज एक्चुअली ये अब जो है वो हीराकुड इको टूरिज्म के अंतर्गत आ रहा है और हीराकुड इको टूरिज्म के अंतर्गत ये कैटल, अ, कैटल आइलैंड भी ओपन किया जाएगा, ठीक है ना। That is the thing which is important.
आगे मूव करते हैं Maki Kaji. Maki Kaji the godfather of Sudoku dies in Japan. Japan में सुडोकू के जो grand grand godfather of Sudoku कहा जाता है इनको, माकी काजी को। And he was the creator of this numbers puzzle Sudoku. Sudoku आपको पता है ना, आप सबने किया होगा, पेपर में सॉल्व भी किया होगा। सुडोकू पजल आती है, नंबर्स पजल होते हैं, एक से नौ तक के नंबर होते हैं, नंबर्स रिपीट नहीं करते, लाइन में आपको भरने पड़ते हैं। तो ये Maki Kaji was the creator of that popular number puzzle game Sudoku and he has died. तो इसको याद रखने का नाम जरूर याद रखना, that is the thing which is important. I hope you got clarity. RBI unveils the financial inclusion index. तो अब आरबीआई ने यहाँ पे एक अनाउंस किया formation of a composite financial inclusion index, FI index इसका नाम है। देखो ये देखो लिखा हुआ ना, ये है फाई इंडेक्स। तो ये फाइनेंशियल इंक्लूजन इंडेक्स है। अब ये क्या करेगा, it will capture the extent of financial inclusion in the country. Country में कितना फाइनेंशियल इंक्लूजन हुआ है। फाइनेंशियल इंक्लूजन का मतलब आपको समझ आता है ना, लास्ट माइल फाइनेंशियल सर्विसेज सबको प्रोवाइड करना है। अंतिम सिटीजन जो होगा ना, गांव का अंतिम व्यक्ति, उसको भी बैंकिंग सुविधाएं और उसका भी अकाउंट खोल करके सब कुछ बनाना बेसिकली है। तो फाइनेंशियल इंक्लूजन इंडेक्स है। मार्च में 2021 के लिए ये 53.9 था कंपेयर टू 43.4 फॉर मार्च 2017। मार्च 2017 में ये 43.54 था एज पर आरबीआई, और मार्च 2021 में ये 53.9 है, ठीक है ना। FI index, financial inclusion index इसको हम बोलते हैं, ठीक है। अब इसमें बैंकिंग, इन्वेस्टमेंट, इंश्योरेंस, पोस्टल, ये सारी सुविधाएं इंक्लूड की जाएंगी, उस सब पैरामीटर्स के बेसिस पे ये बनाया जाएगा। Scrappage norms to spur the national the new vehicle demand up by 30%। तो ऑब्वियसली बात है, स्क्रैपेज पॉलिसी जो अभी अनाउंस की गई है रिसेंटली, जिसमें कि पुराने व्हीकल्स जो हैं वो रिमूव किए जाएंगे और लोग खुद अपने पुराने व्हीकल्स से जा कर के दे देंगे तोड़ने के लिए कि लो हमारा हमारी गाड़ी तोड़ दो, और ऐसे में फिर उनको रोड टैक्स तो इन सब में छूट मिलेगी, ठीक है ना। तो ये कहा जा रहा है कि ये जो स्क्रैपेज पॉलिसी इसके आने से बहुत ज़्यादा डिमांड, व्हीकल डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, है ना, और 30% तक की डिमांड बढ़ेगी, जिससे स्टेट्स को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। इसलिए उन्होंने कहा है कि भैया स्टेट्स भी कोशिश करें कि थोड़ा रोड टैक्स कम लें, और दूसरी चीज़ की जो ऑटोमोबाइल्स हैं, चूँकि उनका भी बढ़ेगा बेचना और ये सब बढ़ेगा, तो इसके लिए उन्होंने ये कहा है कि आप लोग भी भैया थोड़ा 5% का डिस्काउंट और दो ताकि और ज़्यादा डिमांड बढ़े। So that is it for the day. I hope you like the video. Please like and subscribe. Keep loving us, keep sharing us. Thank you and have a nice day.